नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का StudyIQ में। आज हम लोग एक बहुत ही जरूरी विषय पर चर्चा करने वाले हैं, digital india के बारे में बात करने वाले हैं। एक सवाल उठाने वाले हैं कि क्या हम लोग रियली digital india है, क्या प्रॉब्लम्स है towards reaching the goal of digital India, इसके ऊपर हमारी चर्चा चलेगी। Exam के दृष्टिकोण से ये बहुत ही जरूरी discussion, specially for the aspirants if you are preparing for UPSC civil services और स्टेट पीएससी। digital india के ऊपर, डिजिटल डिवाइड के ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, तो यहाँ पे आपको काफी अच्छा फॉडर मिलेगा फॉर आंसर राइटिंग। इनफैक्ट एक ये जो आर्टिकल है इंडियन एक्सप्रेस का, how to create a truly digital public, यहाँ पे आपको कुछ सुझाव भी मिलेंगे। तो at the end of the discussion मैं कुछ सजेशंस बताऊंगा कि किस तरह से digital india के इनिशिएटिव से, प्रोग्राम से, स्कीम से कैसे हम लोग उन्हें और भी अच्छा कर सकते हैं और लोगों तक कैसे और पहुंचा सकते हैं। तो you will get some suggestions also for answer writing. So stay tuned to get all this information with me on StudyIQ. मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। आप मुझे इस पर्टिकुलर आईडी पे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, do visit our website study I Q dot com और you can even download the app from Google Play Store to know more about us and to avail our services. चलिए चर्चा शुरू करते हैं एक ऑब्जर्वेशन के साथ। आपको याद होगा 2015 में हम लोगों ने digital india मिशन शुरू किया हुआ था, digital india, न्यू इंडिया। इस digital india में हम लोगों ने कहा था कि will transform the entire nation. 9 pillars बताए गए थे। 9 पिलर्स में आपको ब्रॉडबैंड हाईवेज क्रिएट किए जाएंगे, Bharat net project, N O F N, e Kranti, service delivery provide की जाएगी, सबके पास यूनिवर्सल मोबाइल कनेक्टिविटी होगी, इंटरनेट एक्सेस होगा। eGovernance के बहुत सारे इनिशिएटिव्स आ गए थे, यानी कि पीपल इंटरफेस हटा देंगे, टेक्नोलॉजी की मदद से गवर्नमेंट अपनी सर्विसेज डायरेक्टली पहुंचाएगी लोगों तक। और पिछले 5 सालों में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट भी हुई है, राइट? इंप्रूवमेंट हुई है, बहुत सारी स्कीम्स आई हुई है। अगर मैं स्कीम्स की बात करूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो भीम यूपीआई आया है, डिजिटल लॉकर आया है, बहुत सारी चीज़, माई, माई गवर्नमेंट, आधार, जैम ट्रिनिटी की हम लोग बात कर सकते हैं। बहुत सारी जो गवर्नमेंट की स्कीम्स है वो डायरेक्टली डिजिटली लोगों तक पहुंचाई जा रही है, इजंट इट? तो काफ़ी डेवलपमेंट है, right, in terms of digital literacy also. PM Disha programme चल रहा है, ग्रामीण दिशा प्रोग्राम चल रहा है, जहाँ पे डिजिटल लिटरेसी बढ़ाने की कोशिश कर रही है सरकार। लेकिन एक सवाल अभी भी रह जाता है कि are we really digital after the 6 years of digital India mission? क्या हम लोग ट्रूली डिजिटल बन चुके हैं? और इसका जवाब होगा बहुत हद तक नो। और प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है इस चीज की, प्रॉब्लम है डिजिटल डिवाइड की। सबसे बड़ा यही विषय है। मैंने आपको बताया कि बहुत सारी स्कीम्स आई है, प्रधानमंत्री स्वनिधि स्कीम, उसमें भी आपको eGovernance की इनिशिएटिव्स मिल जाएगी, भीम यूपीआई, बहुत सारी चीजें, सो मेनी इनिशिएटिव्स।
बट सवाल ये है, क्या ये इनिशिएटिव्स लोगों तक पहुंच पा रहे हैं? कितने लोग इन स्कीम्स का, इन डिजिटल इनिशिएटिव्स का फायदा उठा रहे हैं? अगर हम लोग एक ऑब्जर्वेशन करें, पूरे इंडिया के ऑब्जर्वेशन करें, तो हम लोग कह सकते हैं digital India programme, digital India initiatives का सबसे बड़ा फायदा पहुंचा है इस पर्टिकुलर सेक्शन को। यहां पे मैंने तीन कार्टून्स यहां पे डाले हुए हैं जिसमें this represents the urban educated male, सबसे ज्यादा फायदा यहां पे पहुंचा है। इनफैक्ट बहुत सारी स्कीम्स है। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, मैंने बताया था डिजी लॉकर के बारे में, आप मुझे कमेंट करके बताइए कितने लोगों के मोबाइल में डिजी लॉकर ऐप है, क्या आप डिजी लॉकर का इस्तेमाल कर रहे हैं? Let us try to understand how many people are using that service. अगर लोगों को, लोगों के पास अवेयरनेस ही नहीं है, पता ही नहीं है कि डिजी लॉकर के क्या फायदे हो सकते हैं, तो how will they use those services, isn't it? लेकिन सबसे ज़्यादा फायदा मिल रहा है यहाँ पे एक, मैं कहूँगा सेक्शन है जो एजुकेटेड रीजनेबल मैन कहा जाता है, उनको सबसे ज़्यादा फायदा मिल रहा है। लेकिन क्या डिजिटल इनिशिएटिव्स का, क्या जो, जो स्कीम्स है सरकार की, डिजिटल स्कीम्स, क्या उनका फायदा एक रूरल मैन के पास पहुंच रहा है? क्या उसका फायदा महिलाओं के पास पहुंच रहा है? क्या उसका फायदा एल्डरली पीपल के पास पहुंच रहा है? Perhaps no. Majority of the people are being left out, और यही है डिजिटल डिवाइड। मैं आपको कुछ नंबर्स बताऊंगा जिससे आपको पता चलेगा कि कितना ज्यादा डिजिटल डिवाइड है इंडिया में, और कोविड नाइनटीन के चलते और भी ज्यादा ये वाइडन हो चुका है। जो मैं कहूँगा एजुकेशन की गैप, रिसोर्सेज की gap, the schemes, benefits, benefits of scheme, इस चीज़ का गैप। अगर हम लोग नंबर्स की बात करें, देखिए मोबाइल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 बताता है, ये साउथ एशिया के कुछ नंबर्स है जिसमें इंडिया आपको यहाँ पे मिलेगा। कितने मोबाइल ओनर्स है इंडिया में, हम लोग कहते हैं कि ऑलमोस्ट 110 करोड़ के आसपास mobile connections, right, SIM card से तीन नेटवर्क हम लोग बात करते हैं, although BSNL is also there, Jio, Airtel and Vi, that Vodafone Idea. तो कितने लोग इस्तेमाल करते हैं? 79% of male population they have mobile phones, 67% female population, यहाँ पे भी females have less number of mobiles. अगर मोबाइल है तो उस मोबाइल में क्या वो लोग इंटरनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं? क्योंकि अगर इंटरनेट का इस्तेमाल करेंगे तभी तो आप digital india के फायदे उठा सकते हो, डिजिटल इनिशिएटिव्स के फायदे उठा सकते हो, क्या स्कीम है, क्या बेनिफिट्स है, उसके फायदे आप उठा सकते हो। लेकिन अगर आप देखोगे कितने मेल मेंबर्स इस्तेमाल कर रहे हैं, 45% male, males in India are using mobile internet. The number is very dismal for women. Only 30% women are using this particular internet in the mobiles. और ये जो 45% है इसमें भी आपको मेजॉरिटी मिलेगी अर्बन मेल्स की। रूरल इंडिया में there is a problem again.
इसके अलावा अगर हम लोग बात करें कितने इंडिविजुअल्स हैं जो इंटरनेट यूज करें, हम लोग कहते हैं कि इंडिया में ब्रॉडबैंड कनेक्शंस बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, 50 करोड़ से भी ज़्यादा हम लोग ब्रॉडबैंड कनेक्शंस क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन ट्रूली इंटरनेट कितने लोग इस्तेमाल कर रहे हैं? यहाँ पे आप देख सकते हो 25% population of India it uses, 25% of individuals they use internet, और उसमें भी बाय जेंडर आप देखोगे only 15% women they use internet. तो क्लियरली एक चीज़ है कि there is a digital divide in India. Digital India programme की जो इनिशिएटिव्स है उसका सबसे ज्यादा फायदा it is going to some sections, यहाँ पे इंक्लूसिविटी नहीं आ रही है। इसीलिए जो सवाल हम लोगों ने उठाया था, are we truly digital, the answer would be no, we are not truly digital. Although digitization की तरफ हम लोग मूव कर रहे हैं, लेकिन ये एक एक्सक्लूसिव मूवमेंट है। एक्सक्लूसिव मूवमेंट मतलब कुछ ही लोग हैं, कुछ ही सेक्शंस हैं जिनको डिजिटल इनिशिएटिव से काफी ज्यादा फायदा मिल रहा है और मेजॉरिटी पॉपुलेशन ऐसी है जिनके पास ये डिजिटल इनिशिएटिव्स पहुंच ही नहीं रहे। That is why the answer is here. Are we truly digital? No, we have taken a step towards digitizing India, but that digitization is also happening in an exclusive way and not inclusive way. और इसको इंप्रूव अगर करना है तो व्हाट कैन बी डन, ये सजेशंस मैंने उस आर्टिकल से लिए हुए हैं, क्या करने की जरूरत है। जब भी हम लोग digital india की बात करते हैं, डिजिटल स्कीम्स की बात करते हैं, डिजिटल इनिशिएटिव्स की बात करते हैं, first suggestion is always design the digital initiatives schemes by keeping citizens at the centre. अब ये क्यों जरूरत होती है, मैं आपको टिपिकल एग्जांपल बताता हूँ कि अगर सिटीजन्स की इन्वॉल्वमेंट होगी, सिटीजन्स का इनपुट होगा, तो डिजिटल प्रोग्राम्स लोगों के पास कैसे पहुंच सकते हैं। एक उदाहरण है, आपने यूपीआई के बारे में जरूर सुना होगा, राइट? भीम यूपीआई, एनपीसीआई ने डेवलप किया इसको। आप लोग फोन पे, गूगल पे एटसेट्रा बहुत सारी चीजें इस्तेमाल कर रहे हो। It all works on this BHIM UPI itself, right? Unified payment interface, इसके ऊपर ही काम करता है। ये जब डिजाइन कर रहे थे यूपीआई को, तब सिटीजन से बहुत सारी इनपुट्स ली गई थी कि stakeholders from the industry, people were also involve. उसके बाद यूपीआई की facility I. By keeping citizens at the center, by taking citizens input, by taking all the stakeholders input, UPI बनाया गया और यूपीआई काफी सक्सेसफुल प्रोग्राम है, isn't it? I am quite sure कि जितने भी व्यूअर्स है, मेजॉरिटी व्यूअर्स ने यूपीआई जरूर इस्तेमाल किया होगा इंडिया में। नहीं, जो भी ऐप्स आप इस्तेमाल कर रहे हो, भीम पे हो गया आपको, या फिर गूगल पे, फोन पे, whatever it is, all works through UPI. It's a successful program. सारे डिजिटल प्रोग्राम्स इसी तरह से आपको डिजाइन करने चाहिए by keeping citizens at the centre. अब दूसरी चीज है डिजिटल डिवाइड की। देखिए इंडिया में डिजिटल डिवाइड है और ये ओवरनाइट कम नहीं होगी, ये हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। लेकिन डिजिटलाइजेशन, डिजिटाइजेशन के पीछे हम लोग लोगों को नहीं भूलना चाहिए, राइट? इंक्लूसिव होनी चाहिए सारी पॉलिसीज, और इंक्लूसिविटी अगर आनी है तो लोकल बॉडीज को हार्नेस कीजिएगा ताकि जो भी डिजिटल डिवाइड है, जो भी गैप है, उसको आप ब्रिज करें। अब ये कैसे, मैं आपको उदाहरण समझाता हूं।
आशा वर्कर्स और ए एन एम्स जो ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ्स हैं, right, ASHA workers and ANMs in many states, for example in Andhra Pradesh, in Telangana, in Karnataka, they have been the pioneers of bridging this gap. ASHA workers, ANMs rural areas में जाके स्पेशली महिलाओं को अवेयर करा रहे हैं about these initiatives, now whatever comes from the Ministry of Health and Family Welfare, right? तो कुछ इस तरह की चीजें हमें इस्तेमाल करनी पड़ेगी। Specially Panchayati Raj institutions can be used, PRIs can become a bridge between people and the government. यहाँ पे local bodies, local institutions, NGOs हो, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस हो, उन सबको इस्तेमाल करने की ज़रूरत है, लोगों को इस्तेमाल करने की ज़रूरत है ताकि लोग पहुँचे in, in rural areas to women, digitally literate हो जाए ताकि वो भी सर्विसेज को इस्तेमाल करें। That is how we can slowly and steadily bridge the gap and reach towards becoming a true digital India. इसके अलावा एक और सजेशन है कि इंस्टीट्यूशनलाइज कीजिएगा डिजिटल डेवलपमेंट को। अब इंस्टीट्यूशनलाइज का मतलब क्या होता है? सिंपल सी चीज़ है, एक इंस्टीट्यूशन होनी चाहिए जिसका काम यही होना चाहिए। क्या काम? कि जब भी कोई digital development, digital initiative, digital scheme बन रही है तो उस चीज़ को सिटीजन को सेंटर में रख के उसका डिज़ाइन करना है और उसकी इंप्लीमेंटेशन की, की भी कंप्लीट प्लान होनी चाहिए ताकि कोई भी पीछे ना रहे। एक उदाहरण है इसका, डेनमार्क में there is a citizen lab, right? Citizen lab एक इंस्टीट्यूशन है जो गवर्नमेंट्स को, दूसरे स्टेक होल्डर्स को, लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लाता है ताकि कोई भी डिजिटल डेवलपमेंट हो रही है it would be more and more inclusive. तो इंडिया में भी कुछ इस तरह का एक इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत है। Probably NITI Aayog can take the lead, right? NITI Aayog के अंडर कोई एक इंस्टीट्यूशन आना चाहिए जहां पे अगर डिजिटल इनिशिएटिव, डिजिटल डेवलपमेंट हो रही है, then they should be the pioneer, they, they should be the one who should bring government, people, the civil society organizations, all the stakeholders, industry, uh, technology, uh, academia, जो भी है, सारे स्टेक होल्डर्स को साथ मिलाकर उनकी इनपुट लेकर अगर हम लोग डिजिटल इनिशिएटिव्स को डिज़ाइन करेंगे और स्लोली अगर हम लोग इस डिजिटल डिवाइड की जो गैप है उसको ब्रिज करेंगे, then we will be heading towards becoming a truly digital India. That is it in this part of discussion. Hopefully this was intriguing for you. Thank you for watching. Jai Hind.